नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। दोस्तों, firmware से रिलेटेड काफ़ी सवाल फिर से आ रहे हैं और चूंकि firmware को अपग्रेड करना इतना टफ प्रोसेस है और कुछ लोगों ने इसे बहुत ही ईजी वे में ले लिया, जिस कारण से उन्हें कुछ परेशानियां आने लगे, जिस कारण से उनका अच्छा खासा DVR NVR ख़राब हो गया। तो अगर आप इस परेशानी से बचना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देखिए, इसमें आपको firmware से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और साथ ही अगर firmware गलत आपने अपडेट कर ली तो क्या प्रॉब्लम होता है और अगर हो गया है ऐसा तो आपके पास सॉल्यूशन क्या है, क्या उस क्रैश DVR या NVR को बचाया जा सकता है और अगर बचाया जा सकता है तो किन तरीकों से आप उसे बचा सकते हैं, इस पर बात करेंगे। चैनल को subscribe जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले firmware से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो बात है वो आप समझ लीजिए, ये समझना बहुत ज़रूरी है, फिर आगे हम लोग बढ़ेंगे आगे के टॉपिक पे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका wrong firmware आपके DVR को, आपके NVR को, आपके आईपी कैमरे को डैमेज कर देता है, यानी कि वो क्रैश हो जाता है, उसमें पावर तो जाता है मगर बाकी चीज़ें ऑन ही नहीं होती। तो फिर आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचता, एस टूल्स में भी कोई आईपी शो ही नहीं करता, तो आपके पास कुछ ऑप्शन नहीं बचता इसे कंपनी को रिटर्न भेजने के अलावा, यानी कि वो ख़राब हो जाता है। दूसरा है कि Hikvision DVR NVR को कभी भी आप जब भी firmware अपग्रेड करें आप पीसी से आप अटैच करके ही करें, वो ज़्यादा बेहतर है कि आप यूएसबी से करें। यूएसबी से डायरेक्ट DVR NVR में ना करें, क्योंकि जब भी ऐसा किया गया है तो मैक्सिमम टाइम कुछ प्रॉब्लम आया है, लैंग्वेज मिसमैच या और भी इस तरह की काफ़ी समस्या देखने को मिली है। इसलिए आप पीसी से अटैच करके करें, वो ज़्यादा बेहतर है firmware अपग्रेड करने के लिए। इसके साथ साथ firmware अपग्रेड करने से पहले आपको रिलेटेड कंपनी, आप अगर Hikvision के firmware को अपडेट कर रहे हैं तो आपको कंपनी को मेल करना होगा, मेंटेनेंस पेज में आप जाके जो डिटेल्स उसे कंपनी को भेजनी होगी और कंपनी जो आपको भेजता है उसे आपको डाउनलोड करके अपग्रेड करना है। क्योंकि बहुत तरह के ऐसे यूट्यूबर हैं, मैं हूं और भी कई यूट्यूबर्स हैं जो आपको तरह तरह की इन्फॉर्मेशन देते हैं, बट करना तो आपको पड़ता है। परेशानी अगर होती है तो उसे झेलना आपको पड़ता है, हम लोग रास्ता दिखाते हैं, चलना तो आपको ही पड़ता है। इसलिए मैं आपको बताता हूं कि जो सही है, जो सही तरीका आपके स्किल के हिसाब से आपको पता है उसे आप यूज़ करें। अगर आपको उतना नहीं पता है इन सभी चीज़ों के बारे में तो आप कंपनी को मेल करें, कंपनी रिलेटेड जो भी उस मॉडल नंबर से रिलेटेड firmware है उस firmware को आपको भेजेगी, सिर्फ उसे ही आपको डाउनलोड करके अपग्रेड करना होगा। और ऑनलाइन अगर आप ढूंढने जाएंगे तो काफ़ी परेशानी होगी, हो सकता है कि गलत firmware को आप चूज कर ले, क्योंकि firmware आपका यूएस वर्जन और चाइनीज वर्जन, ये दो वर्जन पे भी आपको देखने को मिलता है। Hikvision दो तरह के यूएस वर्जन में अलग होता है, आपका चाइनीज वर्जन अलग होता है, हमारे इंडिया में चाइनीज वर्जन चलता है। तो इस तरह की समस्या देखने को मिलती है। ऐसा ना हो कि यूएस वर्जन का firmware आप चाइनीज वर्जन में अपग्रेड कर लें, तो ये समस्या देखने को मिलती है। एक और इंपॉर्टेंट बात कि firmware जब भी आप अपग्रेड करें वहां पर कभी भी लाइट ऑफ नहीं होनी चाहिए। एक सेकंड के लिए भी अगर फ्लक्चुएशन होती है तो आपका वो firmware अपग्रेड होने का प्रोसेस बंद हो जाएगा और वो DVR क्रैश हो जाएगा, क्योंकि सॉफ्टवेयर बिल्कुल डेड हो जाएगा उसका। तो सॉफ्टवेयर डेड हो गया तो फिर वो आगे का प्रोसेस में काम नहीं करेगा, आपको सिर्फ लाइट जाएगा आपके सिस्टम में, वो ऑन नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान देने बहुत ज़रूरी है। इसके बाद जब आप गलत फर्मवेयर, आप जैसे ही आपने गलत फर्मवेयर को अपग्रेड करना शुरू किया तो आपको सबसे पहले जो मैसेज आएगा लैंग्वेज मिसमैच का, लैंग्वेज मिसमैच का मैसेज आएगा। और इसके बाद आपको हो सकता है कि अपग्रेड फेल्ड का ऑप्शन आए या फिर आपका फर्मवेयर नॉट मैचिंग का ऐसा मैसेज आपको आए, यानी कि फर्मवेयर मैच नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले तो आपको इस तरह की वार्निंग मिलती है। लेकिन इनकेस कहीं से अगर मैचिंग हो जाती है और वो अपग्रेड हो भी जाता और अपग्रेड होने के बाद लास्ट में आपका जो है DVR या NVR ऑफ हो जाता है और उसके बाद जब आप ऑन करते हैं तो वो ऑन ही नहीं होता, Hikvision स्क्रीन में भी नहीं आता, बिल्कुल डेड हो चुका होता है। तो ऐसी स्थिति में आपके पास क्या विकल्प बचता है? देखिए, मैंने बहुत पहले आप सभी को बताया था, एक वीडियो बनाया था रिफ्लैश का। जी हाँ, आप टीएफटीपी प्रोसेस से अगर आप अपने DVR NVR के फर्मवेयर को अपग्रेड करेंगे तो ये समस्या देखने को नहीं मिलेगी। और अगर आपका डेड हो जा रहा है या नहीं कुछ दिखाई पड़ रहा है, स्क्रीन में कुछ नहीं आ रहा है, आपने गलत फर्मवेयर अपग्रेड कर दिया, तो आपके पास बिल्कुल सटीक तरीका एक यही बचता है कि आप फर्मवेयर को रिफ्लैश करें। रिफ्लैश करें यानी टीएफटीपी प्रोसीडिंग में आप जाएं, वहां से आपका ये काम हो जाएगा। कैसे करना है ये मैंने बताया है आप सभी को, वीडियो चैनल के लिंक में है, आई बटन में दे दूंगा, वहां से आप जाके देख लीजिएगा। उस वीडियो में मैंने सारी बातें बताएं कि कैसे आपको अपग्रेड करनी है, क्योंकि वहां से देखिए आपका जो फर्मवेयर रिफ्लैश वाला जो ऑप्शन, सिंपल कहानी है कि फर्मवेयर वो आपका जो फर्मवेयर आपके DVR NVR में पहले से था उससे वो कंबाइंड करता है, मैच होता है, फिर वो आगे का प्रोसेस में जाता है और तब जाके वो चीज़ें ऑन होती है। मैंने कई बार आप सभी को बताया कि अगर आपका DVR NVR में सिर्फ और सिर्फ लाइट ऑन है और अगर Hikvision आपका लिखा हुआ आगे नहीं बढ़ रहा या फिर वो भी नहीं आ रहा, तो आप फर्मवेयर को रिफ्लैश करके देखें, निश्चित तौर पर आपको एक बेहतर सॉल्यूशन मिल जाएगा और आपका फर्मवेयर, गलत फर्मवेयर अपग्रेड करने से जो समस्या आई है वो सॉल्व हो जाएगी। इसके साथ साथ मैं सभी नौसिखिए को, यानी जो नए हैं इस फील्ड में, उन सभी को रिकमेंड करूंगा आप फर्मवेयर रिफ्लेश करने वाले तरीके को यूज कीजिए फर्मवेयर अपग्रेड करने में, वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इससे गलती होने की संभावना नहीं होती है, गलती आपसे नहीं होगी। इस कारण से ये तरीका बिल्कुल सुटेबल है आप सभी के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपको काफ़ी लाभ मिली होगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।